नमस्कार बच्चों, स्वागत है आपका Self Study के channel में। और आज हम अपनी जो फोर्थ वीडियो है, हम प्रीवियस ईयर के एग्ज़ाम कर रहे हैं 8 अगस्त 2017 जो थर्ड शिफ्ट थी उसका आज हम कहीं की डिस्कशन करने वाले हैं। English Grammar से रिलेटेड है वीडियो, इसमें 25 क्वेश्चन है English Grammar के। और इससे पहले जो मैंने तीन वीडियोस करवाई हैं तो एक अलग से मैंने प्लेलिस्ट बना दी है, SSC exam previous year करके एक प्लेलिस्ट बना रखी है, जहां पर आप लोगों को वो तीनों वीडियोस आपको मिल जाएंगी। बहुत यूजफुल है ये, क्योंकि आने वाले टाइम में चार महीनों के अंदर जितने भी एग्जाम होने वाले हैं SSC से रिलेटेड, वो आपको हेल्प करती है। ये वाली जो वाली वीडियोस हैं या फिर कहीं प्रीवियस ईयर के जो एग्जाम है वो आपकी हेल्प करेंगे, क्योंकि SSC जो है वो बहुत सारी चीज़ें प्रीवियस ईयर से या फिर कहें कि वो सेम टू सेम चीज़ें ले लेती है कभी-कभी, क्योंकि हमने पिछली वीडियोस के अंदर देखा था कुछ कुछ एक क्वेश्चन ऐसे थे जो बहुत पहले आए हुए थे और वही चीज़ वो रिपीट कर रही थी। तो ये वाली चीज़ें यूज़फुल होती हैं। और साथ ही साथ ये यूज़फुल इसलिए भी होती है क्योंकि आप लोगों को एक एग्ज़ाम का पैटर्न पता चल जाता है कि एग्ज़ाम होने वाला कैसा है, आप उसके हैबिचुअल हो जाते हो। और जब आप एग्ज़ाम देने जाओगे तो आपके सामने ऐसा कोई नयापन नहीं होगा वह एग्ज़ाम में, आप ऑलरेडी उस एग्ज़ाम के बारे में जान चुके होंगे, उसका एक एनालिसिस आप देख चुके होंगे या फिर कहीं आप डिस्कशन कर चुके होंगे, कैसा पैटर्न आ चुका आ रहा है, ये भी सब चीज़ें जान चुके होंगे, तो वो आपके लिए हेल्पफुल रहती है। तो ज़्यादा टाइम नहीं लगाते हैं, सीधा अपनी वीडियो के ऊपर आते हैं। ओके, ये दो क्वेश्चन है आपके सामने, हर एक स्लाइड के ऊपर दो दो क्वेश्चन है। फर्स्ट ट्राई आप लोगों को करना है एंड सेकंड मैं आप लोगों को वो क्वेश्चन करवा ही दूंगा। चलिए ट्राई करिए, वीडियो पॉज करिए। ओके, चलिए उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने क्वेश्चन करने की कोशिश की होगी, नहीं भी की होगी चलिए कोई बात नहीं, होता है ना कि हमें नहीं आता सर, हमें तो बस देखने आए हैं, हम जानना चाहते हैं कि कैसा हो रहा है, तो उनके लिए भी सही है। आओ जरा पहला क्वेश्चन देखते हैं। दोनों क्वेश्चंस के अंदर आप लोगों को एरर फाइंड आउट करना है कि इनमें एरर क्या है। अरे चल तो रहा है ना, हाँ। एरर का मतलब यानी गलती ढूंढनी है कि ये पूरा एक सेंटेंस दे रखा है, सेंटेंस को हिस्सों में बांट रखा है और पहला हिस्सा ये रहा, दूसरा हिस्सा यहाँ पर और तीसरा हिस्सा यहाँ है, चौथा हिस्सा कहता है कि कोई गलती ही नहीं है। तो आप लोगों को इन मतलब कहें तो तीन ही हिस्से हैं एक पार्ट के, और अगर नहीं है तो चौथे हिस्से पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर पहला मतलब सेंटेंस पढ़ते हैं, क्या है, my elder son deals with spare parts and manages his bread and butter. देखिए ब्रेड एंड बटर एक ईडियम है, इसका मतलब होता है अपना अपनी गुजारा भत्ता करना, यानी अपने लिए कमा कर इतना ले आना कि अपना रोटी पानी आराम से चल रहा हो, भैया ब्रेड एंड बटर, ठीक है। तो ये वाली चीज़ होती है इसका मतलब। अब आओ जरा, ये कह रहा है कि my elder son deals with, एक चीज़ होती है जो ये वर्ब है ना डील्स, इसके साथ दो प्रीपोजिशन आती हैं, एक डील्स इन लगती है और एक डील्स विद लगती है। तो इस चीज़ को समझना जरा, डील्स इन जो होते हैं वो अगर किसी चीज़ में व्यापार हो रहा होता है ना, व्यापार व्यापार हो रहा होता है ना, तो वहां पर डील्स इन लगाया जाता है। डील्स विद किसी व्यक्ति के साथ, किसी व्यक्ति के साथ अगर आ, निपटाना हो, उसके साथ निपटारा करना हो तो वहां पर डील्स विद लगता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो my elder son deals with, यहाँ पर स्पेयर पार्ट्स, यानी एक बात हो रही है व्यापार करने की, वो व्यापार करता है स्पेयर पार्ट्स में, तो विद नहीं, यहाँ पर इन प्रीपोजिशन आएगी। क्लियर? तो ये कुछ एक ऐसी वर्ब्स होती हैं जिनमें जो प्रीपोजिशन होती है बड़ी फिक्स होती है, वो अपने एक पर्टिकुलर मीनिंग लेके वहां पे चलती है। तो आप लोगों को देखना है कि वो वर्ब उसके साथ कोई प्रीपोजिशन लगाने पर कोई चीज़ का मतलब क्या बन रहा है। ये सब चीज़ें याद कैसी होंगी? ये सब चीज़ें याद होंगी रीडिंग से। सारी चीज़ें रीडिंग से हैं, या फिर आप कहें कि एक पर्टिकुलर बुक आप फॉलो कर रहे हैं तो, या फिर मैं आप लोगों को वो ये सारी कॉन्सेप्ट या कुछ एक वर्ब्स हैं उसकी एक पीडीएफ आप लोगों को प्रोवाइड करवा दूंगा। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, जाकर ज्वाइन कर लीजिए। वहाँ पर आप लोगों को वो एक वर्ब की डिटेल भी वहाँ मिल जाएगी, पीडीएफ वहाँ मिल जाएगी। साथ ही साथ ये जो एग्जाम यहाँ पर करवा रहे हैं ना प्रीवियस ईयर के, इसकी भी पीडीएफ आप लोगों को वहाँ पर मिल जाएगी। क्लियर? और सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं। तो सेकंड क्वेश्चन है, Sneha was accused for murder of her husband but the court found her not guilty and acquitted her, no error. अच्छा, इसमें क्या है कि भाई स्नेहा जो है उसको दोषी पाया गया, मतलब एक्यूज थी वो अपने हस्बैंड के मर्डर के लिए, बट कोर्ट ने पाया कि भाई वो गिल्टी नहीं है और उसे आज़ाद कर दिया। ये हो गया यहाँ पे इसकी हिंदी। अब यहाँ पर एरर क्या है? एरर ये है, एक्यूज्ड के साथ जो होती है ना वर्ब, एक्यूज के साथ जो ये जो वर्ब है इसके साथ फॉर प्रीपोजिशन नहीं, ऑफ प्रीपोजिशन चलता है। एक्यूज्ड ऑफ होता है कि आरोपित होना, का आरोपित होना, तो एक्यूज्ड ऑफ आना था यहाँ पे, फॉर यहाँ गलत है। तो ध्यान रखना ये जो वर्ब होती है वो अपने साथ प्रीपोजिशन लेके चलती है। अच्छा, इससे पहले वाले जो हमने सेकंड और फर्स्ट शिफ्ट के जो एग्जाम हमने देखे थे एट्थ अगस्त के, तो उसके अंदर बड़ा ही ईजी था। इसमें थोड़ा सा टिपिकल ये हो जाता है कि प्रीपोजिशन से रिलेटेड होता है। बच्चे को सबसे ज़्यादा डर इन्हीं प्रीपोजिशन से लग रहा होता है कि देखिए हार्डली, हार्डली के साथ क्या आएगा, व्हेन आएगा, नो सुनर के साथ क्या आएगा, देन आएगा। तो ये सब चीज़ें हो जाती हैं, वर्ब से रिलेटेड चीज़ें हो जाती हैं। तो थोड़ा बहुत इन चीज़ों का भी ध्यान रखना है। और ये एरर जो होता है ना, ये डील्स इन, ये बहुत कॉमन चीज़ है, ये बहुत बार ये रिपीट हुआ है। आप प्रीवियस ईयर के एग्जाम देखें, देखिए अब आगे आगे चलूंगा ना तो आप लोगों को मैं खुद ही यहाँ पर दिखा दूंगा कि देखिए फिर से रिपीट हो रहा है, ये डील्स इन तो रिपीट हुआ है, और तो यहाँ पर हो गया आपके सामने। अच्छा, इसमें फर्स्ट के अंदर एरर हो गया और यहाँ पर आपके सामने इसमें भी फर्स्ट के अंदर एरर हो गया। क्लियर? अच्छा, थर्ड क्वेश्चन पे चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन है माय सिस्टर। अच्छा एक बार मैं क्यों पढ़ रहा हूँ, आप लोगों को करना है, ज़रा एक बार खुद करने की कोशिश करिए। फिल इन द ब्लैंक्स है, ग्रामर से ही चीज़ें रिलेटेड हैं। चलिए एक बार वीडियो, वीडियो पॉज करिए और करिए।
ओके, उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने करने की कोशिश की होगी। <laughs> बार बार ये लाइन मुझे बोलनी पड़ती है, उम्मीद करता हूँ, उम्मीद करता हूँ। क्या कर सकते हैं अब, आप लोग मेरे सामने तो है नहीं, तो उम्मीद ही कर सकता हूँ मैं वहाँ पर बैठ के, यहाँ बैठ के <laughs> मतलब। अच्छा, क्वेश्चन आते हैं थर्ड के ऊपर। तो थर्ड जो क्वेश्चन है वो कह रहा है my sister's marriage passed dash peacefully. अच्छा, इसका मतलब देखिए पास्ट के साथ यहाँ पर प्रीपोजिशन हमें लगानी है, अवे, बाय, ऑफ, आउट। अच्छा, क्या आएगा यहाँ पर? यहाँ पास्ड ऑफ होगा, पास्ट ऑफ होगा। देखिए पास्ट अवे और बाय जो होता है ना वो इंसानों के लिए लग जाता है, मतलब गुजर गए। अरे यहाँ पर जो बात हो रही है वो मैरिज की बात हो रही है, तो एक तरीके से जो शादी है वो बड़े ही प्यार से वो गुजरी है, यानी शांतिपूर्वक उसको निपटा दिया गया, यानी खत्म हुई है, तो पास्ट ऑफ आएगा। तो right answer is third, clear. अच्छा, फोर्थ क्वेश्चन पे आते हैं। फोर्थ क्वेश्चन कह रहा है there are dash books on computer science in your school library, so you need to purchase them from the market. अच्छा, ये क्या कह रहा है कि देयर आर डैश, यहाँ कुछ <laughs> मैंने अच्छा हिंदी में बोल ही दूंगा, चलिए कोई बात नहीं। यहाँ किताबें हैं कंप्यूटर साइंस की, यहाँ खालिस्तान किताबें हैं कंप्यूटर साइंस की तुम्हारी स्कूल की लाइब्रेरी में, इसलिए तुम्हें ज़रूरत है कि आ, कि परचेज कर लो इनको बाहर से। देखिए अगर बुक्स मार्क अगर लाइब्रेरी में होती तो क्या परचेज करने की ज़रूरत होती? डेफिनेटली नॉट भैया, ज़रूरत ही नहीं होती। अगर कोई चीज़ आपको मिल रही है लाइब्रेरी के अंदर तो आप बाहर जाके उसको क्यों सर्च करोगे, क्यों उसको बाहर से खरीदोगे? तो नहीं है वहाँ पे। एक चीज़ तो इससे क्लियर हो रही है। और कैसे पता चला सर नहीं है? ये ये जो बात बाकी का जो सेंटेंस लिखा है ना, इससे पता चला, इससे पता चला। अब आओ जरा, लिटिल क्यों नहीं आएगा मैं बताता हूँ। देखो लिटिल इसलिए नहीं आएगा, लिटिल जो लगता है ना, मैंने ये प्रीवियस वीडियोस के अंदर भी कराया, ये एक एडजेक्टिव है। ये जो एडजेक्टिव है ना, ये उसके लिए आता है जो अनकाउंटेबल नाउन होता है, जैसे लिटिल वाटर, जैसे लिटिल वाटर। लेकिन वहीं फ्यू जो होता है ना, ये उसके लिए आता है जहां पर चीज काउंटेबल हो, जैसे फ्यू बुक्स, फ्यू बुक्स। तो अब यहाँ पर लिटिल का तो वैसे ही कट गया। अब ए फ्यू और द फ्यू, ये दो तीन चीजें होती हैं। देखिए a little, the little, little, ये एक तो हो गया, और ए फ्यू, द फ्यू और एक फ्यू हो गया। अब जो अकेला फ्यू होता है ना, जिसके पीछे कोई आर्टिकल नहीं होता, यहाँ पर कोई आर्टिकल नहीं लगा होता, तो उसका मीनिंग होता है ना के बराबर। अच्छा, ना के बराबर मतलब है ही नहीं, समझ रहे हो, ना के बराबर है ही नहीं मतलब। तो देर आर फ्यू बुक्स, तो राइट आंसर इज फ्यू, क्योंकि अगर ए फ्यू ए द फ्यू कर देंगे तो वहां तो कुछ किताबें हैं ही, तो खरीदने की क्या जरूरत है, ना के बराबर ही किताबें हैं ना वहां पे, तो that's why you need to purchase them from the market. तो ये वाली चीज हमें बोलनी पड़ गई। क्लियर हुआ? तो आ गया इसका right answer third. Okay, fifth और सिक्स्थ में चलते हैं। देखिए फिफ्थ और सिक्स्थ जो क्वेश्चन है वो आपको इनके सिमिलर मीनिंग ढूंढने हैं, जैसे एट्रोसिटी का, प्रोक्रेसी प्रोक्रेस्टिनेट का, आपको इनके मीनिंग ढूंढने हैं कि इनका मीनिंग क्या होगा। चलिए एक बार पॉज करिए वीडियो, ढूंढिए।
चलो मैं अब करवा देता हूँ। देखिए एट्रोसिटी मतलब होता है क्रूरता, मतलब बहुत ज़्यादा घृणा, घृणा होता, घृणा होना किसी, तो यहाँ पर इसका मतलब होता है, यहाँ पर इसका मीनिंग आएगा यहाँ पर बारबेरिटी, बारबेरिटी, ठीक है, इसका मतलब आ जाएगा, इसका सिमिलर वर्ड हो जाएगा बारबेरिटी। देखिए डिफिकल्टी, शाय, ग्लूमी, ये उदास होता है, शाय शर्मिला होता है, डिफिकल्टी परेशानी होती है। Then these three words are not similar to the atrocity, so the right answer is barbarity. Clear. अच्छा, फोर्थ जो सिक्स्थ जो वर्ड है हमारे यहाँ कहें कि क्वेश्चन है वो है प्रोक्रेस्टिनेट। प्रोक्रेस्टिनेट का मतलब होता है देरी कर देना, देरी कर देना। अच्छा, divert, deceive, deceive, debase, delay, okay, इससे पता चल रहा है यार देरी करने वाला तो डिले ही है, तो the right answer is fourth. Procrastinate का मतलब हो गया यहाँ पर डिले। डाइवर्ट का मतलब होता है भटका देना, मुद्दे से भटका देना, ओके। तो सेवन्थ और एट्थ क्वेश्चन है उसके अंदर आप लोगों को देखिए अभी आपने सिमिलर मीनिंग ढूंढे and now you have to find opposite meaning of these two words. अच्छा, आप लोगों को अब इन दोनों वर्ड्स के अपोजिट मीनिंग ढूंढने हैं, रॉकस और प्रिडिलेक्शन का। रॉकस और प्रिडिलेक्शन का आप लोगों को अपोजिट मीनिंग ढूंढना है। चलिए एक बार ढूंढने की कोशिश करिए। चलिए मैं अब करवा देता हूँ कि रॉकस, रॉकस का मतलब होता है एक तरीके से कहें कर्कस, एकदम खराब सा, नफरत वाला एक तरीके का कर्कस इसका मतलब होता है। अच्छा, अब इसका हॉर्स, जैरिंग, टोरेंट, इन दोनों, इन तीनों का मतलब, हॉर्स और जैरिंग का मतलब ही एक तरीके का कर्कस होता है, ठीक है। ड्यूल सेट, ड्यूल सेट का मतलब होता है, डल सेट, डल सेट का मतलब होता है आ, मधुर, मधुर, क्लियर। डलसेट का मतलब होता है मधुर, तो रॉकस का आना था जैसे कर्कस यानी एकदम कड़वा, तो मधुर उसका मीठा, तो यहाँ पर हो गया डलसेट, रॉकस का विपरीत हो गया। अच्छा, प्रिडिलिक्शन, प्रिडिलिक्शन का मतलब होता है किसी के तरफ मतलब झुकाव होना, आपको उसके प्रति प्यार होना, श्रद्धा होना उसके प्रति, श्रद्धा तो नहीं, in the sense I can say that किसी के प्रति प्यार होने की भावना, उसको हम प्रिडिलिक्शन में डाल सकते हैं। अच्छा, इंक्लाइन मतलब किसी के प्रति झुकाव होना, प्यार में उसके प्रति झुकाव होना। इंक्लाइनेशन, इंक्लिनेशन का भी झुकाव ही होता है, लेकिन it's not meaning that we love someone, no, इसका मतलब सिर्फ और सिर्फ झुकाव है। कोई बिल्डिंग झुक झुकी हुई है तो उसका झुकाव है, इसका मतलब ये हो गया, तो that is not right answer. मतलब ये तो एक तरीके का झुकाव वैसे भी हो सकता है इंक्लाइनेशन। हमें एक तरीके का ऐसा चाहिए ना कि भाई किसी के प्रति प्यार में झुकाव है तो हमें उसका एकदम अपोजिट मीनिंग चाहिए। भैया वो उससे दुश्मनी करते हैं, <laughs> दुश्मनी तो मैंने बोल दिया एनमिटी, तो enmity is the right answer for predilection, is the opposite word. अच्छा, प्रिडिलेक्शन का अपोजिट वर्ड क्या हो जाएगा, एनमिटी। क्लियर यहाँ पे। अच्छा, चलते हैं, ये दोनों जो हैं आप लोगों को इडियम्स एंड फ्रेज दिए हैं, इडियम्स ही हैं ये, तो आप लोगों को फाइंड आउट करने हैं इनके आंसर।
चलिए अब मैं करवाता हूँ। A wild goose chase, goose का मतलब होता है बतख, वाइल्ड का मतलब होता है जंगली, एक जंगली बतख की, एक जंगली बतख का पीछा करना, तो वो एक तरीके का एक यूजलेस सर्च है, कुछ नहीं मिलने वाला भाई उससे, कुछ भी नहीं मिलने वाला उससे। तो इसका नाइन्थ का जो आंसर आएगा वो आएगा यूजलेस सर्च। तो नाइन्थ का आंसर आ गया आपके सामने यूजलेस सर्च। और ये जो इडियम्स है ना, ये जो इडियम्स है मैं अपनी वीडियोस में करवा चुका हूँ विद इमेज के साथ। आप लोगों को मैं बता रहा हूँ क्योंकि मैंने इडियम्स फ्रेज करके एक अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है। इवन मैं कहूँ कि मैंने ग्रामर से भी रिलेटेड जो है लगभग हमारा जो प्रोनाउन है वो ख़त्म होने वाला है, उसके अंदर भी मैंने प्लेलिस्ट बना रखी है, तो आप जाकर वो इन वीडियोज़ को देख सकते हैं। एंड अभी प्रोनाउन खत्म होने वाला है तो बहुत डिटेल से मैंने वो प्रोनाउन जो है वो कंप्लीट करवाया है, उसके बाद उसकी एक्सरसाइज मैं करवाने वाला हूँ। तो प्रोनाउन से रिलेटेड आप कोई भी एरर करेंगे तो उसमें कोई भी परेशानी नहीं होगी। और जो प्रीवियस जो वीडियोस गई हैं उसके अंदर भी उन जो वीडियोस में जो मैंने करवाया हुआ है वो बहुत हेल्पफुल रहा है अगर जिन्होंने किया है तो। अच्छा आइए जरा, ए मूट पॉइंट, ए मूट का मतलब होता है विवाद वाला, यानी झगड़े का पॉइंट आ जाना। तो झगड़े का पॉइंट आ जाना तो ऑब्वियसली डिस्प्यूटेड, ये तो इजी था, आपको अगर मीनिंग पता है तो आप आसानी से इसका मीनिंग निकाल सकते हैं। डिस्प्यूटेड है, moot point is equal to disputed. अच्छा इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ आपको करना है sentence improvement. The chairman appointed her as a secretary as she is efficient. तो यहाँ पर इस ये बोल्ड अक्षर में आपके सामने लिखा है ना एज ए सेक्रेटरी, तो इसको आपको इंप्रूव करना है। तो इंप्रूव कैसे करेंगे, देखिए a secretary, secretary, as secretary, secretary, no improvement, तो चार ऑप्शन है। देखिए CGL के अंदर जब मैंने इसको देखा था, ये एट्थ अगस्त थर्ड शिफ्ट का जो मैंने एग्जाम देखा था, तो उसके अंदर उन्होंने क्या रखा था, नो इंप्रूवमेंट। देखिए आप किसी को किसी को कोई पद पे लेके आते हैं, जैसे मैं कहूँ कि प्रधानमंत्री का जो पद है, अगर आप उसके ऊपर अपॉइंटमेंट हो रहे हैं, श्री नरेंद्र मोदी जी अभी वहाँ पर हैं, प्रधानमंत्री हैं, तो वो एज ए प्रधानमंत्री, एज ए का मतलब होता है के जैसा, प्रधानमंत्री के जैसे हैं। अरे भाई वो अपॉइंटेड हैं, वो वहां पर चुने, मतलब अपॉइंट तो नहीं कह सकते क्योंकि वो एक चुना हुआ इलेक्टेड पद है। तो एक अपॉइंट का मतलब किसी को प्रेसिडेंट बना दिया, तो मतलब किसी पार्टी में प्रेसिडेंट बनाया तो अपॉइंट किया गया, तो सेक्रेटरी बनाया गया तो यहाँ पर अपॉइंट किया गया, तो वो अपॉइंट किया जा रहा है। एज ए सेक्रेटरी क्या होता है, के जैसा, भाई वो अपॉइंट है, उसको सेक्रेटरी का सेक्रेटरी ही बोलेंगे। तो the chairman appointed her secretary as she is secretary is the right answer. तो यहाँ पर हो गया इसका थर्ड, इलेवेंथ का आ गया थर्ड। अच्छा ये वाला जो क्वेश्चन है ना, I wish I was Superman, तो हम, हम उम्मीद करता हूँ कि काश मैं एक सुपर ही सुपरमैन होता। तो जब आप एक कर रहे होते हैं ना, ये एक कंडीशनल्स में आते हैं या फिर कहीं एक इमेजिनेशन में आ जाते हैं। यहाँ पर मैं ये करवाने वाला हूँ, कुछ टाइम बाद ये कंडीशनल्स में आऊँगा तो उसके अंदर ये बहुत डिटेल से हम करेंगे। तो यहाँ पर आई के साथ वोज नहीं, आई के साथ वर आता है। ये कंडीशनल्स में चलते हैं, ये इमेजिनेशन में आते हैं। काश मैं एक सुपरमैन होता, तो वो पास्ट की बात हो रही है, तो इसलिए एक तरीके की यानी पहले में होता, आज मैं कुछ कर गया होता, तो ये वाली बात है। तो आई वर होता है यहाँ पे, ठीक है। तो यह ध्यान रखना। आई विश, ये जितने भी कंडीशन या इमेजिनेशन वाले होते हैं ना, तो आई के साथ या किसी के साथ ही भी होता ना, ही वर होता है यहाँ पे। I was, I were, he were या यू वर, कुछ भी लगा लो, यहाँ पर वर ही आना था। क्लियर। अच्छा, अब आपको करने वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, 13 एंड 14 में आपको वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन करने हैं। अच्छा, 13 पे चलते हैं। 13 जो है, one who is honourably discharged from services, मतलब बड़े ही सम्मान से अपनी सर्विस से उनको डिस्चार्ज करना। तो इसका मतलब होता है, ये जो इनके लिए आएगा एमिरेट्स, एमिरेट्स, एमिरेट्स का मतलब होता है मतलब सम्मानपूर्वक, सम्मानपूर्वक अपनी उपाधि से, अ, मतलब नि-, अ, क्या कहते हैं उसको, सम्मानपूर्वक जाना, अ, अपनी उपाधि से। तो ये हो गया। और बलिजरेंट, बलिजरेंट का मतलब होता है, अ, कहें कि लड़ाकू, लड़ाकू, लड़ने वाला, ठीक है। ट्रुएंट, ट्रुएंट का मतलब होता है अनुपस्थित, अनुपस्थित रहना। मर्सनरी होता है मतलब जो पैसे लेके, किराए पे लेके मतलब लोगों का कत्ल करता है, तो ये होता है। तो एमिरेट्स, एमिरेट्स का मतलब होता है सम्मानपूर्वक अलविदा कहना, तो यहाँ पर ये हो गया। अच्छा, a perception without objective reality, हमने पहले से ही कुछ चीज़ों को सोच लिया जबकि वो चीज़ हो ही नहीं रही, तो हमारे सामने वो कल्पना हो जाती है वैसी। तो ये होता है हेल्यूसिनेशन। हेल्यूसिनेशन का एक भ्रम पैदा हो जाना, एक द्वेष पैदा होना, मतलब एक वो चीज़ हुई नहीं, हमें ऐसा लगने लगा वो हो रहा है, हेल्यूसिनेशन, ठीक है। तो ये हो गया इसका राइट आंसर, 14 का आ गया सेकंड, क्लियर। अच्छा, अब आपको इसमें जो है, अ, स्पेलिंग जो एरर है, चार आपके सामने ऑप्शन दिए, इसमें से एक स्पेलिंग जो है वो गलत है, सेम टू सेम 16 के एक स्पेलिंग जो गलत है आपको फाइंड आउट करनी है, बहुत आसान है। ओके, अब मैं करवा देता हूँ। जो फोर्टीन, फिफ्टीन का आंसर है वो पाइटी, P E I T Y दिया हुआ है यहाँ पर, ये जो है वो पहले आना था, यानी P I E T Y is the right answer. अच्छा, 16 में क्या है, एडमिटेड, एडमिटेड में डबल टी आना था, A D M I T T E D, clear हुआ। तो राइट आंसर इज 1। तो ये दोनों स्पेलिंग गलत थी। फॉर 4 नंबर के क्वेश्चन, मतलब 4 नंबर आपको यहाँ से मिल जाता है अगर आपकी स्पेलिंग अच्छी है तो यहाँ से। और स्पेलिंग अच्छी कैसे होगी, मैंने कहा देखो जितना रीडिंग करेंगे ना, बहुत यूजफुल बेनिफिशियल है आप लोगों के लिए इंग्लिश को समझ में। देखिए ये पी क्यू आर एस है, सबसे ज़्यादा जो है वो रीडिंग ही, मेरे हिसाब से जितनी आपकी रीडिंग अच्छी होगी ना, ये पी क्यू आर एस उतने ही बढ़िया आपके होने वाले हैं। कुछ एक ट्रिक है, जैसे मैंने आप हमेशा बताता है कि कुछ एक ट्रिक्स हेल्प कर देती हैं, लेकिन ऐसे ऐसे क्वेश्चन आते हैं जिनके अंदर समझ बहुत इंपॉर्टेंट होती है, वो बिना समझ के हो ही नहीं पाएंगे। देखिए 17 क्वेश्चन में जैसे जैसे हम करते हैं कि हम पहले ऑप्शन देख लेते हैं कि फर्स्ट ऑफ ऑल कि पहले नंबर पे कौन आएगा। पहले नंबर पे आर पी आर पी, यानी या तो आर आएगा या पी आएगा, पहले तो ये देख लो। तो आर आएगा या पी, यानी क्यू और एस तो अभी आएंगे नहीं, और क्यू तो देखिए लास्ट में लिख रख रखा है इसने, तो क्यू से हमें कोई लेना देना नहीं है, हमें आर और पी पे फोकस करना है। तो पहले पी पे देख लेते हैं। सबसे पहले ऊपर पी दे रखा है ग्रांटेड, ग्रांटेड यानी ग्रांट कर देना, यानी अलाउ कर देना। पॉलिटिकल डिफिक्शन, पॉलिटिकल डिफिक्शन यानी कि जो होता है ना दल, दल बदली चीज होती है, वो अगर दल बदल को अगर अलाउ कर देते हैं तो इंक्रीजिंगली लेस, वो इसलिए हो रहा है। देखिए अगर पॉलिटिकल डिफेक्शन मतलब कि होता है दल बदली, दल बदली का मतलब होता है कि अगर किसी व्यक्ति ने माने कि कांग्रेस की टिकट के ऊपर, कांग्रेस के निशान के ऊपर उसने इलेक्शन जीता और जैसे इलेक्शन जीतने के बाद वो बीजेपी के अंदर चला गया, तो that is defection. मतलब कि आपने अपनी निशान किसी निशान के ऊपर जीते और आपको वहां पर अपॉर्चुनिटी लगी और आप उस अपॉर्चुनिटी का फायदा उठाकर बीजेपी में चले गए, तो ये गलत है चीज़। तो अगर ये चीज़ को गलत कर देंगे, इस चीज़ को अलाउ कर देते हैं, ग्रांट कर देते हैं, तो ये जो चीज़ है increasingly less an act of ideological defiance, मतलब वो इंक्रीज हो रही है। मतलब ये पॉलिटिकल डिफेक्शन यानी दल बदली हो क्यों रहा है, क्योंकि वो इसलिए नहीं हो रहा है कि किसी को आइडियोलॉजिकल डिफाइंस, मतलब कि वो किसी के आइडियोलॉजी यानी विचारधारा के प्रति आ, सही नहीं बैठ रही उसको, वो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उसके अंदर उन्हें अपॉर्चुनिटी ज़्यादा दिख रही है। भाई ये होता है ना कि कांग्रेस के बंदे किसी किसी व्यक्ति ने कांग्रेस की टिकट के ऊपर वो जीता, इलेक्शन जीता, अब वो कहे कि मुझे तो आपकी विचारधारा पसंद नहीं है, मैं आपकी विचारधारा से नाराज़ हूँ, तब तो वो चीज़ माने। लेकिन अब वो कहे कि, कि बीजेपी में भाई मुझे तो जगह मिल रही है, मुझे मंत्री का पद मिल रहा है, तो मैं बीजेपी में इसलिए जाना चाहता हूँ, तो वो तो एक अपॉर्चुनिटी हुई ना वहाँ पे। तो आज की डेट में क्या हो रहा है, पॉलिटिकल डिफिक्शन जो है वो इंक्रीज हो रहा है as compare to ideological defiance, यानी विचारधारा से कोई नाराज नहीं है, वो आज की डेट में वो अपॉर्चुनिटी देख रहे हैं उसके अंदर, तो अपॉर्चुनिटी करके डिफिक्शन बढ़ता जा रहा है। क्लियर यहाँ पे? अच्छा, यहाँ पर आते हैं, तो यानी ये होगी पहली लाइन का मतलब। अब सेकंड आर के ऊपर आते हैं। आर कह रहा है कि ब्लैंकेट बैन, देखिए एक पूर्ण रूप से बैन कर देना defection will weaken rather than strengthen democracy in whose name it is being sought to be imposed. अगर हम पूर्ण रूप से डिफेक्शन के ऊपर अगर बैन करते हैं, यानी दल बदली के ऊपर पूर्ण रूप से बैन करते हैं, तो ये जो चीज़ है वो वीक कर देगी चीज़ को, मतलब डेमोक्रेसी को स्ट्रेंथ करने के बजाय उसे वीक कर देगी, क्योंकि आप उसकी आज़ादी छीन रहे हो, वो कहीं जा नहीं पा रहा है, तो इस करके जो चीज़ है आप उस जिस भी का जिसका भी नाम इसके अंदर आएगा उसके ऊपर इम्पोजिशन लगा दी जाएंगी, उसे इम्पोज कर, तो ये जो चीज़ है वो डी मतलब उसको वीक कर रही है, उसको स्ट्रेंथ करने के बजाय डेमोक्रेसी को। तो एक तो इसका मतलब हो गया आर का ये। अच्छा, तो सबसे बेस्ट जो चीज़ है ग्रांट तो हम पहले लेंगे, एक पूर्ण रूप से ये ले लेते हैं आर को, क्योंकि ग्रांट का मतलब हम यहाँ पर बन नहीं रहा अभी। ग्रांटेड पॉलिटिकल डिफिक्शन, एक पूर्ण बात तो करें ना, है क्या यहाँ पर, ये मतलब क्या हो रहा है यहाँ पर, ब्लैंकेट बैन, तो यहाँ से शुरुआत बहुत सही है, मीनिंग बहुत सही बन रहा है कि पूर्ण रूप से बैन कर देना, तो ये वाली बात हो रही है किसके ऊपर, पूर्ण रूप से डिफेक्शन के ऊपर पूर्ण रूप से बैन कर देना। फिर बात बोल रहे हैं कि granted political defection is increasing. अब क्यों हो रहा है पॉलिटिकल डिफेक्शन, क्योंकि वो इसलिए हो रहा है क्योंकि अपॉर्चुनिटी ज़्यादा दिख रही है।
अगर इसको ग्रांट कर देते हैं, उसको अलाउ कर देते हैं। अच्छा, अब ये तो चीज होगी। अब granted also that it is illogical, it is illogical to allow a third of the party to split but not in lesser number. अब ये बड़ा इलॉजिकल है। अब यहाँ पर देखो ग्रांटेड ऑल्सो, ये ऑल्सो और अलाउ कर देना मतलब अलाउ ऑल्सो भी, यानी ऑब्वियसली हमें पता चल रहा है पी के बाद ऐसा आएगा, पी के बाद ऐसा आएगा, क्योंकि एक बार ग्रांट करना फिर उसके बाद एक और ग्रांट करना, ये वाली बात बोली जा रही है। Granted also that it is illogical to allow a third of the party to split but not in a lesser number। मतलब आज आप स्प्लिट कर रहे हो पार्टी को, अकेला नहीं जा सकता लेकिन कुछ लोग जा सकते हैं वहां पे। वाह, ये क्या बात हो गई भाई, ये तो इलॉजिकल चीज होगी ना यहाँ पर। तो ये बात बोली जा रही है, तो पी एस हो गया। फिर लास्ट में क्यू आ रहा है, क्यू क्या कह रहा है, yet for all its flaws, मतलब बावजूद इसके जितनी भी कमियां हैं इसके, the current law recognise and respect one fundamental principle. तो आज की जो कानून है वो आज भी मतलब रिकॉग्नाइज, पहचाना जाता है और रिस्पेक्ट करता है हर एक के मूल सिद्धांत को, द राइट ऑफ डिसेंट, जो मतलब किसी से नाराज होने का या फिर किसी से अलग होने का जो अधिकार है उसकी। क्लियर हुआ? तो पी पी एस क्यू तो बने बनेगा, पी एस क्यू तो बने बनेगा। अच्छा, फिर आर कहाँ रखेंगे, तो आर पहले रखना पड़ेगा, तो R P S Q, R P S Q, R P S Q, the right answer is first, R P S Q, तो ध्यान रखना इसका। अच्छा, एटीन्थ में क्या है, एटीन्थ में है एस एस आर आर। तो अच्छा, या तो एस एस से करेंगे या आर आर से करेंगे। देखिए आर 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 कह रहा है we need to recognise our reaction to the other person as a mirror of something in our self. हमें हमें ज़रूरत है रिकॉग्नाइज यानी पहचानने की हमारे एक्शन को एक दूसरा पर्सन बन के एज ए मिरर के तरीके से हम अपने अपने मतलब हमारे अंदर क्या चीज़ कमी चल रही है हम बस पहचाने एक मिरर के, मतलब हम मिरर बन जाते हैं और जो हम रिएक्शन कर रहे हैं उसको कैच करते हैं कि यार मैंने कैसा रिएक्शन किया है, तो ये हमें बहुत ज़रूरत है। तो ये वाली पहली लाइन है। अच्छा, whatever the what whatever the issue might be, once you have discovered them you can work for, on forgiving yourself. जो भी इशू है, जो भी इशू है वो तुमने अगर डिस्कवर कर लिया, you can work on forgiving yourself, तो तुम काम कर सकते हो अपने आप को माफ़ करने के लिए। तो भाई साहब वो इशू तो बाद में आएगा ना, पहले तो ये वाली चीज़ है ना, कौन सा इशू की बात चल रही है, तो हम स्टार्ट करेंगे आर से, ठीक है। तो आर हमारा पहला होगा। अच्छा, वर्ड ये हो गया ना, we need to recognise our reaction, हमें जरूरत है हमारे रिएक्शन को एक तरीके से दूसरे पर्सन के तौर पे हमें देखने की कि हम कैसा रिएक्ट कर रहे हैं। अच्छा, ये क्या होगा इससे, as difficult as it may be to recognise what it is inside us that is making that is making us respond with negativity, that is the path toward forgiveness. हाँ भाई, ये डिफिकल्ट है, डिफिकल्ट है रिकॉग्नाइज करना क्या हमारे अंदर है जो हमें किसी भी चीज़ के प्रति हम जब भी रिस्पॉन्ड करते हैं वो नेगेटिव में रिस्पॉन्ड कर देते हैं। It that is, ये जो वाला पाथ है ना हम रिकॉग्नाइज कर रहे हैं, that is the path of towards towards forgiveness. ये माफ़ी की तरफ, किसी को माफ़ करना, ये इसकी तरफ ये जो है वो पाथ हमें लेके जाता है। तो राइट आंसर मतलब ये आर और पी तो हमारे साथ ही जाएगा, आर तो आ जाएगा। अच्छा आर के बाद आर और पी तो ये रहा, ठीक है, आर और पी तो यहाँ, आर क्यू क्यों नहीं आ सकता? This will automatically change your relationship with with the other person and will will you will you will feel much better. ये ऑटोमेटिकली चेंज कर देगा रिलेशनशिप को एंड विद अदर पर्सन, दूसरे पर्सन के साथ, and you feel you will feel better और तुम्हें बहुत अच्छा लगेगा। uh, क्या अच्छा लगेगा कि भाई हमने अपने अंदर रिकग्नाइज किया ना, हम उस फॉरगिवनेस के पाथ के ऊपर चलेंगे तभी तभी पता चलेगा। लेकिन ये अभी बात अधूरी है, क्यों वाली बात अभी अधूरी है। अगर मैं यहाँ पर ये कहूँ whatever the issue might be once you have discovered them, अगर जो भी इशू है तुमने वो डिस्कवर कर लिए और तुमने अपने ऊपर उस पर वो काम करना शुरू कर दिया, तुम उस पाथ के ऊपर चल लिए, तो ये जो चीज़ है वो ऑटोमेटिकली चेंज कर देगी तुम्हारे रिलेशनशिप को किसी दूसरे पर्सन के साथ और तुम अच्छा बेटर महसूस करने लगोगे, अच्छा महसूस करने लगोगे। तो राइट आंसर इज फोर्थ। तो देखिए पी क्यू आर एस जो है वो जितना आप रीडिंग करेंगे ना ये उतना ही आपके लिए हेल्पफुल होंगे, ठीक है। ये तभी हो सकते हैं, ट्रिक छोटी मोटी चल जाती है लेकिन ये जितनी समझ होती है ना, समझ के अकॉर्डिंग ही चीज़ें चलती हैं। अच्छा यहाँ पर है 19 और 20, 19 के अंदर है आपके सामने एक्टिव पैसिव और 20 के अंदर है डायरेक्ट इनडायरेक्ट। जरा करिए 19 को करके देखिए। अच्छा 19 में कह रहा है after driving doctor Bose to the hospital he dropped him at his guest house. अच्छा after being driven, after after यहाँ पर आप अगर ऑप्शन देखें, मैंने कैसे कराए हैं आपको एक्टिव पैसिव, मैंने एक्टिव पैसिव आप लोगों को एलिमिनेशन के मेथड के करवाए हैं, एलिमिनेशन के मेथड के थ्रू करवाए हैं। कैसे देखिए, आफ्टर ही हैड, हैड कहाँ से आ गया भाई, कहाँ हैड लगा हुआ है कि हैड लगा दोगे तो ये गलत कट गया। वॉज ड्राइविंग, वॉज बीइंग ड्राइविंग, तो अच्छा ये छोड़ लेते हैं, यहाँ आओ जरा, he dropped him at his guest house, उसने ड्रॉप कर दिया, ही ड्रॉप्ड हिम, हिम किसको भी, डॉक्टर बोस को, डॉक्टर बोस को ड्रॉप कर दिया, तो डॉक्टर बोस को ड्रॉप किया गया हुआ ना, टेंस कौन सा है, पास्ट है, तो वॉज तो आएगा ही, हेड क्यों आएगा, तो इसमें हेड लगा हुआ, ठीक है ठीक है। चलो एक बार ये वाला तो हमने काट दिया ना, इसके ऊपर हम लगा लेते हैं यहाँ पर ताकि एक बार याद रहे कि क्या कट गया। चलो भाई, अच्छा फर्स्ट वाले में was dropped, doctor Bose was dropped, he was dropping, he was dropping क्यों आएगा भाई, doctor Bose was drop, doctor Bose को ड्रॉप किया गया है, एंड देन ही वॉज, अरे यार ही वॉज ड्रॉपिंग, फिर से ही वॉज बीइंग ड्रॉपिंग, ये तो आपके तीन कट जाते हैं, पहला बचता है। तो right answer is first. After after being driven to the hospital doctor Bose was dropped at his guest house, तो right answer is first. Clear 19 का। अच्छा, I said to my friends let us go to a picnic for a change. भाई आप किसी को सजेशन, ये लेट अस की जितनी होती है ना सजेशन के लिए आते हैं, तो चीख चीख के अगला ही बोल रहा है भैया मुझे ही कर लो। I suggested to my friend that we should go to a picnic for a change, तो हमारे आ गया 20 का फोर्थ आंसर। अच्छा अब 21 से लेके जो भी 25 हैं वो आपके सामने ये एक पैराग्राफ है, इस पैराग्राफ में फिल इन द ब्लैंक्स हैं, आप लोगों को इसके सामने यहाँ पर ऑप्शन दिए हैं, फर्स्ट वाला है और आपको यहाँ पर अप्रोप्रिएट मीनिंग ढूंढकर यहाँ लगाना है। अच्छा करते हैं एक बार। Literature is a dash through which a person conveys his ideas towards or protest dash different norms of society. अच्छा, लिटरेचर एक ऐसा माध्यम है, तो literature is a base, literature is a medium, literature is a source, literature is a subject. भाई एक ऐसा माध्यम है, मीडियम, मीडियम है वो, तो यहाँ पर आएगा मीडियम। तो लिटरेचर एक ऐसा मीडियम है जिसके थ्रू विच अ पर्सन, जिसके थ्रू कोई इंसान अपने आइडियाज़ को, अपनी मैसेज को कन्वे कर सकता है या फिर प्रोटेस्ट कर सकता है किसी आ, कोई सोसाइटी के अंदर कोई ऐसा नियम है जो गलत है उसके प्रति, ठीक है। तो यहाँ पर आ गया फ, इस फर्स्ट के अंदर आएगा आपके सामने सेकंड, क्लियर, <laughs> मतलब फर्स्ट के अंदर सेकंड। अच्छा, conveys his ideas towards a towards और प्रोटेस्ट, मतलब कन्वे कर सकता है अपने आइडियाज़ को और प्रोटेस्ट करता है। प्रोटेस्ट के साथ भैया अगेंस्ट आएगी यहाँ पर, ठीक है, अगेंस्ट प्रीपोजिशन आ गई यहाँ पर, ध्यान रखना इस चीज़ का। तो अगेंस्ट प्रीपोजिशन तो बहुत ईजी है। Literature is a literature is a medium through which a person conveys his ideas towards or protest against different norms of society. The word that the words that deal with the dash issue are of particular importance in literature. मतलब द वर्ड जो किससे डील करेंगे, ये डील करने की बात हो तो डील किससे करेंगे, एक बहुत बड़ा एक इंपॉर्टेंट इशू हो, वो इंपॉर्टेंट इशू क्या होगा, अरे इकोनॉमिकल भी हो सकता है, लेकिन मॉरल इशू, मॉरल इशू बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखिए ये नैतिक कारण होता है और हम इसी से ही हम जानते हैं कि हमें क्या करना सही है और क्या करना गलत है। तो ये बहुत अप्रोप्रिएट चीज़ यहाँ पर रहेगी, तो मॉरल यहाँ आएगा। अच्छा आगे कह रहे हैं they are dash with a particular purpose in dash, they are they are क्या है of particular importance in literature, they are they are dash dash with a particular purpose in dash. अच्छा यहाँ पर क्या आएगा, ब्रॉट, फाउंडेड, रिप्रेजेंटेड और रिटर्न। भाई आप लिटरेचर की बात कर रहे हो तो ऑब्वियसली वहाँ पे रिटर्न की बात हो रही होगी ना, लिखा जाएगा तो लिखा गया होगा, तो यहाँ पर आएगा फोर्थ, तो written, they are written with, they are they are written with a particular purpose, एक पर्टिकुलर पर्पस के साथ लिखा जाता है। वो पर्पस कहाँ होता है आपके, मुझे बताओ। आप लिख रहे हो तो वो आप लिखोगे कैसे कोई चीज़, मुझे बताओ आप लिखोगे कैसे? अरे सर हाथ से लिखेंगे ना। अरे बात हाथ से नहीं होती भैया, हाथ चलाने के लिए भी कुछ बुद्धि चाहिए होती है ना। वो पर्पस कहाँ होगा, वो आपके दिमाग में होगा, ठीक है। They are they are written with a particular purpose in mind, जो माइंड के अंदर आप पर्पस लेके चल रहे हो तो उसके थ्रू वो चीज़ लिखी जाएगी ना, तो माइंड यहाँ पर आएगा, क्लियर। तो अब मैं फिर से बताता हूँ, literature is Literature is a medium through which a person conveys his ideas towards or protest against different norms of society. The words that that deal with a moral issue Are moral issue are of particular importance in literature. They are they are written with a particular purpose in mind. तो ये हो गया आपके सामने 25 क्वेश्चंस which are, मैं मतलब मैं कह सकता हूँ कि यार ये जो चीज़ें होती है ना प्रीवियस ईयर की, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए। आपके एग्जाम जो आ रहे हैं, आप जितने इनको अच्छे से करके जाएंगे ना, बहुत हेल्प मिलती है। इससे आपके सामने सारा का सारा एग्जाम पैटर्न आ रहा है इंग्लिश का, कि इंग्लिश में कैसे क्वेश्चन होते हैं, कैसे हमें अटैम्प्ट करने चाहिए, कैसे कैसे चीज़ों को करना चाहिए। I hope so आप लोगों को ये वीडियो समझ में आई होगी। समझ में आई होगी तो भैया क्या करें, थोड़ा बहुत हमें भी समझा दो प्यार करके, <laughs> मतलब लाइक करके, सब्सक्राइब करके चैनल को, थोड़ा बहुत तो हमें भी सपोर्ट मिल जाए। अच्छा ये चल क्यों नहीं रहा, सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा ही पसंद आ गए हैं तो देखिए वीडियो को और चैनल को दोनों को ही शेयर कर सकते हैं। और इस वीडियो से रिलेटेड जो है आप लोगों को पीडीएफ, पीडीएफ चाहिए होती है ना, सबको पीडीएफ चाहिए होती है, तो पीडीएफ आप लोगों को टेलीग्राम के चैनल में मिल जाएगी, जिसका चैनल, जिसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को दिया हुआ मिलेगा। क्लियर हुआ? तो आज के लिए बस इतना ही था। Thank you for watching this video.